चले बेटा बताइए न्यूमेरिकल करना है या आप लोगों को आपने कर लिया था? मुझे बताइए न्यूमेरिकल हो गया? सकीना जहरा एडमिट कर लेते हैं, चले। क्या कहती हैं? अच्छा आप लोगों से हुआ नहीं हुआ, मैं ये पूछ रहा हूँ, ठीक है ना बेटा? ये जवाहिर नहीं हुआ आप लोगों से? अच्छा जी, चलें सवाल को करते हैं, देन फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। सवाल यही था कि आप लोगों से हो गया कि नहीं हुआ, ठीक है। अब मेरा सवाल था कि हुआ नहीं हुआ, तो आप लोग कह रहे हैं कि नहीं हुआ, तो ठीक है हम इसको करते हैं। इस सवाल को हम न्यूमेरिकल नंबर सिक्स आज पहला सवाल होगा जिसको हम करने जा रहे हैं, ठीक है ना। जो भी नई लड़कियां आई हैं उन लोगों को मैं बता दूं ये न्यूमेरिकल में करने जा रहे हैं। ये न्यूमेरिकल हमारा आज का पहला न्यूमेरिकल होगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। हमारे पास न्यूमेरिकल नंबर सेवन, ठीक है, सेवन सिक्स है, न्यूमेरिकल नंबर सिक्स करना है, ठीक है ना। न्यूमेरिकल नंबर सिक्स क्या कहता है? न्यूमेरिकल नंबर सिक्स कहता है a compound microscope has an objective, ठीक है जी। हमारे पास एक कंपाउंड माइक्रोस्कोप है जिसका ऑब्जेक्टिव है हमारे पास एंड फोकल लेंथ 10 मिलीमीटर का, ठीक है जी। इसका हमारे पास ऑब्जेक्टिव हो गया फोकल लेंथ 10 मिलीमीटर का, ठीक है जी। ऑब्जेक्टिव हमारे पास हो गया 10 मिलीमीटर फोकल लेंथ, ठीक है जी। तो हमारे पास फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव कितनी हो गई? 10 मिलीमीटर, ठीक है जी। ये हमारे पास हो गई 10 मिलीमीटर, ये आ गई 10 एम एम डाटा लिख लिया हमने। और and a tube of 100 metre long, अच्छा 10 millimetre focal length of objective हो गई हमारे पास। अब हमारे पास दूसरी चीज क्या हो गई? लेंथ हो गई 100 मिलीमीटर, लेंथ हमारे पास हो गई 100 मिलीमीटर, ठीक है जी। ये हमारे पास लेंथ हुई 100 एम एम, ठीक है जी, 100 एम एम इसकी लेंथ हो गई। An image is produced at 250 millimeter from the eyepiece. Eyepiece से एक इमेज प्रोड्यूस होती है जो कि 250 मिलीमीटर के फासले पर होती है, यानी क्यू ई हो गया 250 मिलीमीटर, ठीक है जी। ये हो गया 250 मिलीमीटर और क्यू ई को हमेशा आपने लेना है माइनस में, हो गया माइनस टू फिफ्टी मिलीमीटर, ठीक है जी, सही है जी। ये हो गया हमारे पास 250 मिलीमीटर, सही है, ये भी हो गया। और इसके बाद हमारे पास क्या आता है? From the eyepiece when the object is 12 millimeter from the objective, object हमारा 12 मिलीमीटर के फासले पे ऑब्जेक्टिव से, ठीक है जी, 12 मिलीमीटर के फासले पर है, ठीक है। अच्छा जी, ये हो गया ऑब्जेक्ट 12 मिलीमीटर के फासले पे ऑब्जेक्टिव से।
ठीक है जी। अच्छा जी, what is the angular magnification? Angular magnification use मालूम करनी है आपने, ठीक है जी। ये सवाल आप लोगों को मैं करा देता हूँ, ठीक है। अच्छा जी, ये हो जाएगा, बहुत क्विकली करेंगे सवाल, इंशाल्लाह होगा। अच्छा जी, सबसे पहले हमारे पास मैग्निफिकेशन का फार्मूला क्या होता है? मैग्निफिकेशन का जो फार्मूला हमारे पास होता है वो होता है हमारे पास m is equal to Q naught upon P naught. Solution की हेडिंग डाली आपने और आपने लिखा m is equal to Q naught upon P naught one plus D upon F E, ठीक है जी। अच्छा जी, ये हमारे पास है Q naught upon P naught. अच्छा, पी नॉट हमें शायद पता है लेकिन क्यू नॉट हमें नहीं पता, ठीक है ना। One plus D upon F E, D भी पता है लेकिन एफ ई नहीं पता हमें, ठीक है ना। One plus D upon F E, D कैसे पता है? मैंने कहा था जितना क्यू ई होता है उतना ही डी होता है, ठीक है जी। जितना क्यू ई होता है उतना ही डी होता है, याद है ना आपको। अच्छा जी, तो हमारे पास डी कितना है? डी हमारे पास है, डी हमारे पास हो गया 250 मिलीमीटर, डी हो गया हमारे पास 250 एम एम, ये हो गया 250 मिलीमीटर, डी हो गया हमारे पास 250 मिलीमीटर, ठीक है जी। ये हो गई इक्वेशन नंबर वन का नाम दे दिया हमने इसको। अच्छा, अब आप बताइए इसमें हम सबसे पहले क्या मालूम करेंगे? डेटा में एफ नॉट भी पता है, पी नॉट भी पता है, तो क्यू नॉट मालूम कर लेते हैं ना। आई पीस के लिए हम फार्मूला लगाते हैं, ऑब्जेक्टिव के लिए हम फार्मूला लगाते हैं। अच्छा जी, क्यू नॉट मालूम करते हैं ना, ठीक है ना। क्यू नॉट मालूम करते हैं, हम आई पीस के लिए फार्मूला लगाते हैं। हमारे पास आई पीस के लिए फार्मूला क्या हो जाएगा? One upon Q naught plus one upon F naught is equal to one upon F naught is equal to one upon P naught plus one upon Q naught is equal to one upon P naught plus one upon Q naught. ये आएगा फार्मूला। फार्मूला लगाइएगा जरा, ये फार्मूला लगाया one upon P naught plus one upon Q naught, ये फार्मूला हमने लगाया। इससे हमें मालूम होगा क्यू नॉट। क्यू नॉट मालूम करेंगे हम लोग, कैसे करेंगे बेटा? आप लोग भी मालूम करें, मैं भी मालूम करता हूँ। देखें, मुझे मालूम करना है क्यू नॉट, <clears throat> मुझे क्यू नॉट मालूम करना है तो मैंने क्यू नॉट को करा साइड में, ठीक है। One upon Q naught is equal to one upon F naught is equal to one upon P naught, one upon F naught minus one upon Q naught, ये फार्मूला हमारे पास हो गया, ठीक है जी। One upon F naught minus one upon Q naught, ठीक है, ये हमारा फार्मूला अप्लाई होगा, ठीक है जी। ठीक है जी, ये फार्मूला हम लगाते हैं तो हमारे पास क्या आएगा? हमने पहले लिखा one upon Q naught is equal to one upon F naught की जगह क्या लिखा आपने? वन अपॉन एफ नॉट की जगह one upon ten minus one upon ये पी नॉट होगा, सॉरी सॉरी, ये हमारे पास पी नॉट होगा, ठीक है जी, ये कहलाएगा पी नॉट, ठीक है ना, ये कहलाएगा P naught, one upon ten minus one upon twelve, ठीक है, one upon ten minus one upon twelve, ठीक है जी, ये हमारा सवाल हो गया, ठीक है। इसको जरा सॉल्व तो करके बता दो बेटा कि क्यू नॉट कितना आ रहा है। ये नीचे 120 आ जाएगा, ठीक है, मेरे ख्याल से 120 आ जाएगा, ऊपर 12 माइनस टू सिक्सटी मिलीमीटर आ जाएगा Q naught. Q naught solve होने के बाद 60 मिलीमीटर आ रहा है मेरे पास। तो आप लोगों का क्या आ रहा है देखें जरा, 60 एम एम आ रहा है, 60 एम एम ये आ रहा है क्यू नॉट 60 एम एम, ठीक है जी, यही आ रहा है। अच्छा जी बेटा, अब हम आते हैं किस पे, अब हम आते हैं दरमियान में लेंथ के फार्मूले पे। जब लेंथ दी होगी ना तो लेंथ को मिडिल में यूज करना है। लेंथ बराबर होता है Q naught plus P E, length बराबर होती है Q naught plus P E, मैं बता चुका हूँ, Q naught plus P E के बराबर होती है लेंथ, ठीक है जी। तो अब लेंथ किसके बराबर होगा, Q naught plus P E के बराबर, Q naught plus P E. अच्छा जी, लेंथ कितनी है हमारे पास, 100, क्यू नॉट हमारा हो गया 60। अच्छा बेटा ये काफी बच्ची है, चले आ गई सब ना। लेंथ कितनी हो गई हमारे पास, 100, क्यू नॉट हो गई 60, तो पी कितना आ जाएगा हमारे पास, 40 मिलीमीटर। पी आ गया हमारा 40 मिलीमीटर, मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, बार बार कोई ना कोई आ जाता है। पी हो गया हमारे पास 60 मिलीमीटर, पी ई आ गया हमारा 60 मिलीमीटर, ठीक है जी, सॉरी 40 मिलीमीटर, ठीक है जी। पी आ गया हमारा 40 मिलीमीटर आ रहा है बेटा, 40 एम एम ना। अच्छा जी, अब इसके बाद हमें कुछ चाहिए, एफ ई चाहिए भाई। चले भाई, हमने आई पीस के लिए फार्मूला लगाया, one upon F E is equal to one upon P E plus one upon Q E, ठीक है, फार्मूला लगाते हैं। चले चले भाई, हम फार्मूला अप्लाई करते हैं, one upon F E is equal to, बोले बेटा, one upon F E is equal to one upon P E plus one upon Q E, this is the formula, ठीक है। ये फार्मूला हमने अप्लाई किया, हमने जब ये फार्मूला अप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ रहा है, इसको जरा सॉल्व करके आप लोग बताएं। आपको कैलकुलेटर आप लोगों के पास मौजूद है, कैलकुलेटर आप लोगों के पास मौजूद है, तो बेटा फार्मूला लिख के पीई की वैल्यू डेटा में कितनी दी जा रही है, पी हम मालूम कर चुके हैं 40 मिलीमीटर, और क्यूई हमारे पास कितना है वन अपॉन फोर्टी, यहाँ पे माइनस आएगा two fifty, one upon forty minus two fifty आ जाएगा, क्योंकि टू फिफ्टी माइनस में किसकी वजह से आएगा आपको पता है, टू फिफ्टी माइनस में आने का रीजन आपको पता होगा कि क्या रीजन है, ठीक है जी। ये रीजन आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या आ रहा है आपके पास।
ठीक है जी, बताए मुझे क्या आ रहा है, एफ ई कितना निकल के आ रहा है। देखें सर एल समझ नहीं आया, ये कह रही है। देखिए मैंने आपको लास्ट क्लास में, जो लास्ट क्लास हमारी गुजरी है ना, उसमें मैंने कहा था जो हमारा कंपाउंड माइक्रोस्कोप की लेंथ होती है ना, वो दोनों लेंसेज के दरमियान डिस्टेंस होता है, ठीक है, वो बराबर होता है Q naught plus P E के। अगर आप लोगों को ये बात समझ में नहीं आती तो मैं पीछे लेक्चर पे एक मिनट के लिए जा रहा हूँ, ठीक है। जरा डायग्राम देखें, अब जरा डायग्राम आप लोग देखें बेटा, आप लोग सुनते नहीं ना बात को, मसला ये होता है। दोनों लेंसेज के दरमियान फासला कितना है, ये है Q naught plus P E। दोनों लेंसेज के दरमियान लेंथ एल कहा जाता है, distance between two lenses. Length of tube का मकसद भी यही है, L is equal to Q naught plus P E के बराबर आ गया, L is equal to Q naught plus P E। जब हमने L is equal to Q naught plus P E रखा तो हमारे पास क्या आंसर आता है, जरा आप देख लें, उसी तरफ आ जाते हैं हम लोग अपने आ, काम की तरफ। तो ये हमारे पास Q naught plus P रख दिया। अब L हमारे पास कितना था, L is the length of tube is 100 millimetre, यहाँ पे मैं 100 लिखूंगा और Q naught की जगह 60 लिखूंगा। P मुझे मालूम करना है, जब मैं 100 में से 60 को माइनस कराऊंगा तो P हमारे पास 40 मिलीमीटर आएगा ना। अच्छा, वन अपॉन एफ ई जरा निकालो कितना आ रहा है, वन अपॉन एफ ई जरा निकालें, थाउजेंड इसका एलसीएम मेरे ख्याल से आ जाएगा, या फोर आएगा और मेरे ख्याल से इसमें 25, ठीक है। एफ ई बताएं कितना आ रहा है, एफ ई मालूम करके बताएं कितना आ रहा है। एफ ई 40.02 आ रहा है। बेटा महानूर हैदर ये एक वैल्यू बताएं, 40.021 आ रहा है एफ ई, एफ ई मेरे ख्याल से बड़ा आएगा, ठीक है। सॉल्व करो ना इसको आप लोग। एलसीएम अगर मैं कहता हूँ 40 आ रहा है एफ ई, ऑब्वियसली 40 मुझे नहीं पता कि क्या आ रहा है। इसका एलसीएम मैंने लिया नहीं, ये एफ इसका मैंने अगर एलसीएम लिया तो ये थाउजेंड आ जाएगा। इसका एलसीएम मेरे पास आ रहा है थाउजेंड, ठीक है जी, थाउजेंड मेरे पास एलसीएम आता है और यहाँ पे मेरे पास ट्वेंटी फाइव आएगा, यहाँ पे मेरे पास कितना आएगा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। और अगर मैं इसको ये कितना दिया हुआ है क्यू इट हमारे पास है टू फिफ्टी, तो ये फोर आ जाएगा। अब बताएं, अब इस तरह से आप लोग नहीं कर सकते क्या? अब मैंने तो बहुत आसान कर दिया, ये आ जाएगा thousand upon ninety, thousand upon ninety जरा आंसर बताएं क्या आता है, thousand upon nineteen, thousand upon twenty one, sorry करके अब बता दो ना। लाइबा गुल आप भी गलत बता रही हो बेटा, आप भी गलत बता रही हो, आप भी मुझे गलत बता रही हो आंसर। आंसर इसका ये नहीं होगा जो आप लोग बता रहे हैं, आप लोग गलत बता रहे हैं। इसका आंसर मैं बताता हूँ आपको, मुझे खुद ही कैलकुलेट अगर करना पड़ रहा है तो हमारे पास बड़ा मुश्किल हो जाएगा कैलकुलेट करना। मैं आप लोगों से उम्मीद कर रहा था कि आप लोग खुद ही मुझे करके बताएंगे, ठीक है जी, लेकिन आप लोग नहीं कर रहे तो मैं क्या करूं बताइए। 47.61 जिसने भी बताया था सही बताया, महानूर हैदर सही है। 47.61, 47.61 आ रहा है हमारे पास। ये बहुत क्विकली करनी है अभी कैलकुलेशन में, बहुत मैंने आपको समझाया था उस दिन। 47.16 ये हमारे पास आ गई focal length of eye piece. 47.16।
Six six one, forty seven point six one हमारे पास आ गई focal length. So equation number one में जब मैं पुट कराऊंगा तो हमारे पास क्या हो जाएगी equation number one? So equation one हमारे पास क्या हो जाएगी? इक्वेशन वन में जब मैं पुट कराता हूँ, इक्वेशन वन मेरे पास क्या है? Q naught upon P naught, one plus D upon F E. इसको जरा सॉल्व करके बता रहा हूँ आपका कुछ और क्यों आ रहा है। देखें बेटा, मैंने इतना तो कर दिया है कि आप लोगों को आइडिया हो जाए ना। देखें 40 और 250 का मैंने एलसीएम लिया। देखें जब 40 और 250 का मैंने एलसीएम लिया, मेरी बात आप दोबारा सुन लें, मैं आपसे जो कहना चाह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ ये है 250, ठीक है, इसका एलसीएम आ रहा है 1000। जब 1000 को 40 से डिवाइड करेंगे 25, जब 1000 को 250 से डिवाइड करेंगे 4, 25 में से 4 जाएंगे 21 अपॉन 1000। जब मैं इसका रेसिप्रोकल करूंगा तो एफ ई बराबर हो जाएगा 1000 अपॉन 21। जब 1000 अपॉन 21 करूंगा तो focal length of eyepiece आ रही है 47.16 मिलीमीटर, ठीक है जी, ये आ रही है focal length of eyepiece 47.16 millimetre. ये मेरे पास आंसर आ रहा है बेटा, आंसर खैर नहीं आ रहा, लेकिन ये हमारे पास focal length of eyepiece आ रही है। इसको जरा चेक कर लो बेटा नाया, आप आपको जो मैंने काफी कुछ तो आइडिया दे दिया है। अब मैग्निफिकेशन जरा इसकी मालूम करो। अच्छा जी, हमारा कुछ और क्यों आ रहा है? सॉरी सर, 250 को 230 समझी थी, ठीक है, वन प्लस डी। अच्छा, अब हमारे पास सो इक्वेशन नंबर वन में जरा पुट करें तो क्यू नॉट किसके बराबर है? क्यू नॉट की जगह मैं क्या लिखूंगा बेटा? क्यू नॉट की जगह मैं क्या लिखूंगा मुझे बताएं। क्यू नॉट 31.5 निकल रहा है इसका आंसर, लाइबा गुल। इक्वेशन में पुट करें, मैंने कहा अपने सामने कैलकुलेटर रख लो, कैलकुलेटर रख लो। इक्वेशन नंबर वन में जब पुट करेंगे तो 31.5 हमारे पास ये आंसर आएगा। ये 2006 का सवाल था। अब ठीक है जी, ये सवाल हमने कर लिया है, ये कंपाउंड माइक्रोस्कोप से रिलेटेड था। 31.5 हमारा आ गया, ठीक है जी, आ गया। अरीशा एम वन क्या कह रही हैं आप, बोलिए। ठीक है जी, 31.25 अगर आ गया तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, सवाल सिर्फ वही लिखे देखे चैट में जिन्हें समझ में नहीं आया, ठीक है। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो बता दें, वरना हम लोग अगले सवाल यानी क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ आएंगे। ठीक है जी, ये सवाल हम लोगों ने कर लिया, टाइम लगा, लेकिन मेरे ख्याल से अगले सवाल पर अब टाइम नहीं लगेगा। इसके सवाल थोड़े लेंदी होते हैं, ठीक है ना। अब हम अगले सवाल पे जब जाएंगे तो इसमें मेरे सवाल में टाइम नहीं लगेगा। अच्छा, can we proceed to next question? आगे बढ़े बेटा। चलें जी, आवाज कोई नहीं है तो इसका मतलब है आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, चलें जी, स्क्रीन पे आ गया आपके पास question number seven, I hope कि आ गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर सेवन ये कहता है कि मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग इसको, अगर आसान होगा तो मैं डाटा बना के आपके घर के लिए छोड़ दूंगा, ताकि हम आगे अगले सवाल को कर सके। जल्दी से हम लोग आ जाएं एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप की तरफ। That will be the last topic, सही है ना, जो लास्ट टॉपिक है हमारे पास इस चैप्टर का। फिर हम एक नए चैप्टर की तरफ आ जाएंगे जल्द से जल्द, ठीक है।
ये आप लोग घर पे भी कुछ कर सकते हैं। ये हमारे पास सवाल है, A compound microscope has an objective with a focal length of 10 millimeter. 10 millimeter हमारे पास हो गया एफ नॉट, ठीक है। And a tube L is equal to 232 millimeter long. L हो गया 232 millimeter long. The final image is produced, यानी कि क्यू ई किसके बराबर हो गया, जो मैं बोल रहा हूँ बेटा उसको कॉपी में ना डाटा बनाती रहे। एंड क्यू ई हमारे पास बराबर हो गया 250 मिलीमीटर, 250 मिलीमीटर को माइनस में लेना पड़ेगा बिकॉज फाइनल इमेज हमारे पास वर्चुअल होती है फ्रॉम द आईपीस। जितना क्यू ई लेंगे उतना ही डी को लेना है, लेकिन डी पॉजिटिव होगा। ये हम काफी डिस्कस कर चुके हैं इस बात को कंपाउंड माइक्रोस्कोप पढ़ाते हुए, ठीक है। क्यू ई हमारे पास माइनस टू फिफ्टी मिलीमीटर हो गया और डी हमारे पास हो गया प्लस टू फिफ्टी मिलीमीटर। अच्छा, when the object is 10.5 millimeter from the objective, P naught हमें दिया हुआ है, पी नॉट हमें गिवन है, पी नॉट कितना है हमारे पास, पी नॉट हमारे पास है 10.5 मिलीमीटर, ठीक है जी। हमें कह रहे हैं एंगुलर मैग्निफिकेशन मालूम करें। देखिए सेम डाटा है, बिल्कुल सेम डाटा, वैल्यूज चेंज है लेकिन डाटा में कोई 19-20 नहीं है, वही चीजें दी हुई है, ठीक है, वही सारी चीजें दी हुई है ना। देखिए सवाल जरा आप देखें, क्वेश्चन 6 अगर आपके पास मौजूद है ना तो बिल्कुल ये क्वेश्चन 6 और 7 सिमिलर है, बस वैल्यूज बदल दिए बेटा। तो अगर वो सवाल कर लिया ना तो ये सवाल भी आपका हो जाएगा। आप इस सवाल को अपने पास कॉपी कर लें, ठीक है, इस सवाल को कॉपी या जो भी स्क्रीनशॉट वगैरह लेते हैं, ठीक है, तो आप ये कर लें, कोई मसला नहीं है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, ये बिल्कुल सवाल उसी तरह से होगा, कोई फर्क नहीं है, वही सारी चीजें दी हुई हैं जो इससे पहले वाले क्वेश्चन में दी थी। उस क्वेश्चन के अंदर आपको एफ नॉट दिया हुआ था, इसमें भी एफ नॉट दिया हुआ है, ठीक है, एफ नॉट आपको गिवन है, ये दे रहे हैं focal length of objective F naught, ये हमें एफ नॉट गिवन है यहाँ पे, ट्यूब की लेंथ कैपिटल एल गिवन है हमें, फाइनल इमेज हमें क्यू ई गिवन है कि जितना क्यू ई निगेटिव में लिया जाता है उतना ही डी पॉजिटिव में लेते हैं, और बाकी हमें पी नॉट भी दिया जा रहा है। तो वही सेम चीज है जो वहां थी, वही चीज है यहाँ पे बेटा, बस अब आपको वही काम करना है, वैल्यू बदली हुई है। अब बताइए, अब कोई प्रॉब्लम किसी को, किसी को कोई मसला? तो आगे बढ़े या अभी करना है ये सवाल? अभी बेटा ना ही करें तो अच्छा टाइम ले लेगा, हम आगे भी क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, इससे अच्छा तो ये ना, ठीक है। आगे क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं ताकि अच्छा कोई मुश्किल सवाल हो तो वो भी हो जाए, ठीक है। नोट करते जाइएगा क्वेश्चन स्क्रीनशॉट में। अच्छा जी, मरियम, अच्छा मरियम आई है, ठीक है। अच्छा अब हम ये कहते हैं, हम्म, ये बच्ची क्या कह रही है बेटा, कुछ लिखा है किसी ने? अच्छा जी, हो जाएगा इंशाल्लाह, हो जाएगा, आई होप।
अच्छा जी, ये सवाल हो जाएगा हमारा, ठीक है जी। अच्छा, अब हमारा अगला सवाल, ठीक है, अगला सवाल हमारा क्या है, क्वेश्चन हमारा है, ये शायद मुझे कराना पड़े, हम ये क्वेश्चन साथ साथ कर लेते हैं, ठीक है ना, ये क्वेश्चन हम साथ साथ कर लेते हैं। ये हमारा सवाल क्या कह रहा है, ये सवाल हमारा कह रहा है a microscope has an objective of 12 millimetre focal length. Data हमारे पास बनता है, फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव हमारे पास क्या आ रही है, 12 millimetre. Focal length of objective है हमारे पास 12 मिलीमीटर, फोकल लेंथ ऑब्जेक्टिव की हो गई 12 मिलीमीटर। एफ नॉट हमारे पास हो गया 12 मिलीमीटर, ठीक है जी, एफ नॉट हो गया 12 मिलीमीटर, ठीक है जी, F naught is equal to 12 millimetre, ठीक है, एफ नॉट हमने लिख दिया 12 millimetre, focal length of objective हो गई 12 मिलीमीटर, ठीक है जी, ये हो गई focal length of objective millimetre में दी जा रही है। And focal length of eye piece, eye piece की फोकल लेंथ दी जा रही है हमें 25 मिलीमीटर, ठीक है, focal length of eye piece हमारे पास है 250 टू 25 मिलीमीटर, ठीक है। ये हमारे पास, हमें वैसे भी पता है कि ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ हमारे पास कम होती है और आई पीस की फोकल लेंथ हमारे पास ज्यादा होती है इन कंपाउंड माइक्रोस्कोप, ठीक है। What is the distance between the lenses, दोनों लेंसेज के दरमियान फासला मालूम करें, उसका फार्मूला आप लोगों को मैं लिखवा चुका हूँ, Q naught plus P E, ठीक है ना। What is the magnifying power of the microscope, magnifying power of the microscope आपको मालूम करनी है, magnifying power of the microscope भी आपने मालूम करनी है। If the object is in sharp focus, when the object is in 15 millimeter from the objective, P naught हमारे पास क्या गिवन है, हमें यहाँ दिया जा रहा है P naught। P naught कितना दे रहा है हमारे पास, ये सवाल बहुत आसानी से होगा इंशाल्लाह, 12 15 मिलीमीटर, P naught हमारा हो गया 15 मिलीमीटर, ये हमारा हो गया 15 मिलीमीटर, ठीक है, P naught, ठीक है, P naught हमारे पास है 15 मिलीमीटर, ठीक है, ये हो गया 15 मिलीमीटर, ये हो गया, ठीक है जी। अब क्या किस तरह से करेंगे सवाल, अब सबसे पहले ये देखें कि आपको ऑब्जेक्टिव के मुतालिक ज्यादा कुछ दिया हुआ है, तो आपने लिखा मैग्निफिकेशन का फार्मूला, मैग्निफिकेशन का फार्मूला हमें पता है कि क्या होता है, Q naught upon P naught one plus D upon F E, ठीक है, Q naught upon P naught one plus D upon F E, ये फार्मूला होता है। देखो इसमें हमें पी नॉट पता है लेकिन क्यू नॉट नहीं पता, तो हमें क्यू नॉट तो मालूम हो जाएगा, ठीक है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। One plus D upon F E, देखिए वन भी पता है, डी हमें पता होता है, 250 मिलीमीटर होता है अगर डाटा हमारा 250 में, अ, मिलीमीटर में चल रहा है, one plus D upon F E, और एफ ई तो हमें पता ही है, गिवन है सवाल में दिया जा रहा है, ठीक है जी, one plus D upon F E, ठीक है। अगर देखें इतनी जल्दी जल्दी एंटर होती है लड़कियां कि मैं किसी को अगर एंटर नहीं करा पा रहा तो मसले की बात नहीं है, एकदम आती है और चली जाती है। मैं लिख रहा होता हूँ ना तो मुझे कंसंट्रेशन की वजह से ना थोड़ा सा ख्याल करा करें कि मैं अगर लेट हो जाता हूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अच्छा, अब हमारे पास सॉल्यूशन करते हैं हम इसका, हम इसका कर रहे हैं सॉल्यूशन, ठीक है जी। सॉल्यूशन हम जो कर रहे हैं, तो सॉल्यूशन कर रहे हैं जब हम, तो इसमें अब आप ये बताइए कि गिवन क्या क्या है आपको, आपको गिवन है इसमें ये इक्वेशन नंबर वन हमने लिख दी है, ये हमारी हो गई इक्वेशन नंबर वन। अब हमारे पास इसमें जो है क्या कहते हैं हम, हम ये कहते हैं कि ऑब्जेक्टिव के लिए हमारे पास डाटा ज्यादा गिवन है तो हम ऑब्जेक्टिव के लिए काम करते हैं। ऑब्जेक्टिव के लिए हमारे पास क्या हो जाता है, ऑब्जेक्टिव के लिए हमारे पास क्या चीज होगी, ऑब्जेक्टिव के लिए फार्मूला कौन सा लगेगा, one upon F naught is equal to one upon Q naught plus one upon P naught, यानी कि ये फार्मूला आप लोगों को पता है। मरियम बेटा बार बार आ रही है, मसला पता नहीं मुझे नहीं समझ में आ रहा कि कुछ हो रहा है इनके साथ। अच्छा जी, one upon F naught is equal to one upon P naught plus one upon Q naught, one upon F naught is equal to one upon P naught plus one upon Q naught formula लगाएंगे हम। ये फार्मूला लगाने के बाद, ठीक है जी, आप लोगों को मैंने कैलकुलेशन सिखा दी है, ठीक है, मैं इस कैलकुलेशन पे अब ज्यादा बात नहीं करूंगा, मैं आपसे सिर्फ ये कहूंगा कि आप लोग यहाँ से क्या मालूम करेंगे, यहाँ से आप लोग मालूम करेंगे सिर्फ और सिर्फ आपको पी नॉट क्यू नॉट मालूम होगा, जो भी आएगा आपका सही आना चाहिए। अब कैलकुलेशन में आपको बता चुका हूँ, ठीक है, मिलीमीटर में आपका आ जाएगा क्यू नॉट। अच्छा, अब क्यू नॉट मिल गया, ठीक है, क्यू नॉट मिल गया मुझे, मिल जाएगा क्यू नॉट, कुछ ना कुछ मिल जाएगा, बता रही है कोई बच्ची, चले देख लेते हैं क्या बताया। अच्छा, सिक्सटी आ रहा है, सिक्सटी नाइन किसका आ रहा है, सिक्सटी आ रहा है, हाँ सिक्सटी आ सकता है, सिक्सटी नाइन तो पॉसिबल नहीं होगा। अच्छा, ये वन अपॉन सिक्सटी मिलीमीटर, चले आप लोग कहती हैं सिक्सटी मिलीमीटर ज्यादातर लड़कियां, तो मैं इसको हमने कहा कि सिक्सटी मिलीमीटर आ गया, ठीक है जी, ये आ गया सिक्सटी मिलीमीटर, ठीक है। अच्छा जी, अब हमें एल मालूम करना है। एल मालूम करने के लिए क्या चाहिए होता है, देखिए हमारे पास एक फार्मूला तो अब यहाँ पे, अब ये बताएं कि डी कितना ले लूंगा मैं, डी अगर नहीं दिया होता तो मैं डी ले लूंगा टू फिफ्टी मिलीमीटर ही लूंगा, डी लूंगा टू फिफ्टी मिलीमीटर ऑब्वियसली, अगर डी गिवन नहीं है, मिलीमीटर में डाटा है तो टू फिफ्टी मिलीमीटर, और अगर सेंटीमीटर में होता तो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर डी लिया जाता, ठीक है जी। और जितना डी लेते हैं उतना ही क्यू ई लेते हैं, और क्यू ई को लेते हैं माइनस में, ये कितना हो गया माइनस टू फिफ्टी मिलीमीटर, ठीक है जी। अब आपके पास यहां से निकल आएगा टू क्यू नॉट निकल आया। क्यू नॉट के बाद आपने क्या किया, आपने क्यू नॉट के बाद आपको ये पता है कि हमारे पास फार्मूले में मैग्निफिकेशन निकाल लेंगे हम, सो इक्वेशन वन क्या हो जाएगी, सो इक्वेशन वन में आप पुट करके निकाल लेंगे, सो इक्वेशन वन, तो मैग्निफिकेशन तो आप बेटा निकाल ही लोगे, अच्छा मैग्निफिकेशन आप निकाल लोगे, कुछ ना कुछ आ जाएगी, ठीक है। अच्छा अब हमारे पास ये हमारी हो गई मैग्निफिकेशन जो भी आ रही है, मैग्निफिकेशन 44 आ गई, ठीक है। क्यू नॉट हमें पता है, पी नॉट हमें पता है, डी पता है, एफ ई पता है। मैग्निफिकेशन का कोई यूनिट नहीं होता, हमें पता है। तो हमारा सिर्फ और सिर्फ ये निकल के आ गया, सवालात 44 आ गई, ठीक है, आ गई, सही, ओके। अच्छा अब हमारे पास हमें मालूम करनी है लेंथ ना। लेंथ का फार्मूला क्या होता है? लेंथ किसके बराबर होती है, एल किसके बराबर होता है, क्यू नॉट प्लस पी। ये बात हमें पता है कि एल बराबर होती है Q naught plus P E के। ये हो गई हमारे पास Q naught plus P E के बराबर, ठीक है जी। क्यू नॉट हमें नजर आ रहा है किसके बराबर है, पी ई। स्क्रीन पर नहीं लाइन वाइन करें बेटा, ठीक है, ये छोड़ दें, ये मैं जाके फिर आपको डिसेबल कर दूंगा, मसला हो जाएगा आप लोगों को, इसलिए मैंने अलाउ किया हुआ ताकि कुछ पॉइंट आउट करना हो तो आप लोग कर सकें बेटा। Q naught plus P E, ठीक है। अब हम ये कह रहे हैं कि ये हमारे पास जो है इक्वेशन नंबर टू हो गई, ठीक है ना, ये हो गई इक्वेशन नंबर टू, ठीक है, हमारे पास ये हो गई इक्वेशन नंबर टू। अच्छा अब हमें चाहिए इसमें क्यू नॉट तो हमें पता है, पी मालूम करना है। One upon F E is equal to one upon P plus one upon Q लगाते हैं। One upon F E is equal to one upon P plus one upon Q E लिखते हैं हम इसको, ठीक है जी। ये हमारे साथ साथ जो है बुक के सवालात के साथ साथ ये हमारे पास के भी क्वेश्चन हो रहे हैं। अच्छा one upon P plus one upon Q E, ठीक है जी। यहाँ से हमें क्या मिलेगा, हमें I think के क्यू ई मिल जाएगा। हमें क्यू ई यहाँ से मिलेगा तो P E, sorry P E मिलेगा। पी ई कितना आ रहा है हमारे पास, पी ई कितना आ रहा है, पी ई बेटा कितना आ रहा है यहाँ पे, वन अपॉन पी ई किसके बराबर आ रहा है बताएं। One upon P E is equal to one upon P E is equal to one upon F E minus one upon Q E, one upon F E minus one upon Q E हो जाएगा, ठीक है जी। One upon F E minus one upon Q E, ठीक है, ये हमारे पास आ जाएगा। पी कितना आ रहा है बेटा जल्दी से बताएं। पी आ गया बच्चियों का, बताइए बच्चियों, सिक्सटी आ रहा है पी दोबारा सिक्सटी आ गया। अच्छा मेरा ख्याल नहीं है कि पी सिक्सटी आएगा, I don't think के पी सिक्सटी होगा, सही है ना। ट्वेंटी सेवन पॉइंट सेवन तो आ सकता है, ठीक है, आ, ठीक है, ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन भी हो सकता है। अच्छा अब आपने पी निकालने के बाद जब कुछ इक्वेशन टू में पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, वही आंसर आना चाहिए जो ऊपर लिखा है। ये मेरे ख्याल से जिसने भी बताया ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन टू बिल्कुल सही बताया। पी हमारे पास ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन टू ही आ रहा है, पी आ रहा है twenty two point seven two, very good. ये हमारे पास खासा हसन जो है इनका बिल्कुल सही आ रहा है 22.72, ठीक है जी। सो इक्वेशन 2 में हमारा आंसर, इक्वेशन 2 में हम पुट कराते हैं। सो इक्वेशन 2 हमारे पास क्या होती है, सो इक्वेशन 2 हमारे पास क्या हो जाएगी, तो कल मुझे जो है इसको कराना है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, आज इसके न्यूमेरिकल खत्म हो जाएंगे। सो इक्वेशन 2 से हमारा आंसर आ जाएगा, इक्वेशन 2 में पुट करेंगे लेंथ हमारी आ जाएगी L is equal to Q naught plus P E, तो आंसर एल आ जाएगा हमारे पास 82.72 मिलीमीटर, ठीक है जी, 82.72 मिलीमीटर, ठीक है जी, ये हमारे पास आ रहा है, ठीक है, ये हमारा एल आ जाएगा। I hope कि आप लोग कर लेंगे इसको। हो गया मेरे ख्याल से 90% तो मेरे सॉल्व करा ही दिया है, कैलकुलेशन मैं आपको सिखा चुका हूँ, ठीक है जी। ये हमारे एल निकल आएगा, ये 2017 फॉर फेलियर का एक सवाल था। अब जितने भी सवालात हैं वो सिर्फ मैं आपको सवालात स्क्रीनशॉट के फॉर्म में लिखवा रहा हूँ। आज इन पर डिस्कशन अब क्या होगी, टाइम हमारे पास कम रह गया ना, आज 7 मिनट रह गए। कल हमारी क्लास नहीं हो सकी जिसके लिए माजरत, इंशाल्लाह उसको अरेंज हो जाएगी, कोई मसला नहीं है, कर लेंगे उसको हम लोग ना अरेंज, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा जी, अब आपने कौन-कौन से सवालात करने हैं, ठीक है। अब आपने एक सवाल करना है बुक का, बुक का नवा और बारहवां सवाल आपने करने हैं। अच्छा जी, बुक का नवा और बारहवां सवाल आप लोगों को करना है। ये आपके होमवर्क के फॉर्म में दे रहा हूं मैं आपको, होमवर्क करेंगी ताकि आपके ये सवालात हो जाएं। सर मुझे ऐड कर लें। अच्छा जी, ठीक है जी बेटा, ये आप ये बातें जो है ना ईशा मुझे नहीं पता, ये महानूर हैदर बेटा सारी बातें भी हम कर लेंगे, ग्रुप में कर लेंगे, टाइम दूंगा मैं आपको। अभी बात ये करें ग्रुप में ऐड करना है नहीं करना, देखें जहां से अपना जो है ना आप मोबाइल नंबर जरा यहाँ पे आप दे दें जोहाना को, तो वो ऐड कर लेंगे आपको अगर आप मेडिकल की हैं। दूसरी बात ये महानूर हैदर में आप मुझसे बात कर लीजिएगा, इसको कर लेंगे। कल अभी हमारी क्लास है, इतनी जल्दी नहीं है, कर लूंगा मैं इसको अरेंज, संडे को भी कर ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है जी। तो अभी आपको मैं जो सवाल दे रहा हूँ ना वो होमवर्क के तौर पर नोट करें, क्वेश्चन 9 और एक क्वेश्चन 12 है बुक से आपकी, ये दो आपके होमवर्क के फॉर्म में, अ, मैं दे रहा हूँ, ये आपको करने हैं। मैंने काफी सवालात कंपाउंड माइक्रोस्कोप के करा दिए, मैंने काफी सवालात करा दिए आप लोगों को। अब आप लोगों से ये दो सवालात हो जाने चाहिए, ठीक है। अब किसी किस्म की अब ये बातें कि ये जो मैं बातें कर रहा हूँ उसी पे बात कर रहे हैं, अभी टाइम हमारे पास शॉर्ट है, ठीक है ना। अच्छा जी, वेरी गुड, अच्छी बात है अगर आपने कर लिए हैं, आपने पहले ही कर लिए तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा ये हमने कर लिया है, ये कर लिया है, ये हो गया है।
ये सवाल आप लोग जो है ये ये सवाल जरा नोट करें आप लोग, ठीक है। ये सवाल आप लोग नोट कर लें तो आपसे फिर बात करेंगे। मैं आ रहा हूँ एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप की तरफ, थोड़ा सा आज पढ़ते हैं पाँच मिनट भी इसके बारे में, तो कोई मसला नहीं। इससे पहले वाली स्लाइड दिखा दें, ठीक है। ये नोट कर लिया बेटा, जल्दी से नोट करें। और आप लोग ये वाली स्लाइड की ही बात कर रहे थे, ठीक है, ठीक है। ये हो गई स्लाइड, अब स्लाइड स्लाइड करती रहेंगी आप लोग, ठीक है। चलें भाई, हो गई बात खत्म। बेटा जिस बच्ची का नंबर नहीं है वो यहाँ पे दे दें, जोहाना होंगी, अगर जोहाना नहीं है तो एक और लड़की शायद यहाँ पे नायाब रफीक के नाम से मौजूद है, आप उसको पर्सनली अपना मोबाइल नंबर जो है भेज दें, वो आपको ऐड कर लेगी। ये दो सी आर हैं हमारी, नायाब है और एक दूसरी लड़की है जोहाना। जोहाना शायद आज एब्सेंट है, पिछली क्लास में भी एब्सेंट रही वो, तो पता नहीं क्या मसला है उनके साथ, ठीक है। अच्छा अब मैं आ रहा हूँ, कंपाउंड माइक्रोस्कोप हमारा हो गया है, जितना भी हमारे पास टाइम चार मिनट है, तीन मिनट है, हम इंट्रोडक्शन भी हो सकता है तो अच्छी बात है। किसकी बात करनी है, कौन सी स्लाइड दिखानी है बेटा आप बताएं, ये वाली स्लाइड या ये वाली स्लाइड बताइए, ये वाली स्लाइड दिखानी है, ठीक है। क्वेश्चन फाइव ही तो नजर आ रहा है बेटा स्क्रीन पे, और कौन सा नजर आ रहा है आप बताएं, आपको बोले अब कौन सा क्वेश्चन नजर आ रहा है आपको? अच्छा जी, अब हम आ रहे हैं टेलीस्कोप। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप हमारा लास्ट टॉपिक होगा इस साल, हमारा कोर्स हो गया रिड्यूस। इसकी तीन तरह की टेलीस्कोप पढ़ते हैं, लेकिन हम एस्ट्रोनॉमिकल ही पढ़ सकेंगे। टेलीस्कोप का मतलब क्या होता है? देखिए टेलीस्कोप का मकसद होता है दूर की चीज देखने वाली, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो कोई दूर की चीज दिखाता है, ठीक है। कंपाउंड माइक्रोस्कोप किसी भी छोटी चीज को दिखाता है और टेलीस्कोप हमारी कोई दूर की चीज दिखाता है। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप का मकसद होता है कि हमारी वो दूर की चीजें जो हमारे एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स हैं, लाइक स्टार्स हो गए, जुपिटर हो गया, ठीक है, ये तमाम चीजों को जो देखने के लिए, चाँद को देखने के लिए जो हम देखते हैं, जब रमजान का चाँद देखने के लिए टेलीस्कोप होती है, वो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप है। जमीन पे चीजों को देखने के लिए यूज नहीं होती। चाहे तो आप इसको जमीन पे भी चीजें देख सकते हैं, लेकिन आपको इसकी चीजें उल्टी नजर आती है, ठीक है। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप से अगर मैं दूर की कोई चीज देखूँगा मुझे उल्टी दिख रही होगी, लेकिन चाँद को अगर मैं उल्टा भी देख लूँगा ना तो मुझे चाँद ही दिख रहा होगा, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप होती क्या है हमारे पास, इसको देखते हैं कि हमारे पास क्या चीज होती है। ये सवाल आया 2010 में, 2014 में, 2017 में। सवाल कुछ इस तरह से था, with the help of ray diagram describe the construction and working of an astronomical telescope and derive the formula for its magnification when focused for infinity. ये 2019 में आना, सॉरी 2020 में ये कंफर्म क्वेश्चन था कि आएगा, मतलब बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2020 में पेपर नहीं हो सका, तो इसका सवाल हमारे पास नहीं आ सका, ठीक है ना। तो ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट था। अच्छा, इसको मेरे ख्याल से आज स्टार्ट करेंगे तो खत्म नहीं हो पाएगा ये एक स्लाइड भी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कल हम दोबारा यहीं से पढ़ेंगे। It is an optical instrument used to view heavenly bodies such as moon, star, planets and distant objects. It is also called refracting telescope. Refracting telescope भी इसको कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर दो कॉन्वेक्स लेंसेज यूज होते हैं। That is why it is called refracting telescope, right? अच्छा जी, किसी ने मैसेज किया तो देख लेते हैं इसको भी ये क्या कह रही है। ठीक है जी, अच्छा जी, ये देखें बात की बात है, अभी एक मिनट रह गया और आपने इंपॉर्टेंट हवाले से बात शुरू कर दी ना। ये ये मसले मसाइल होते हैं। ग्रुप को जो ऑन करने और ऑफ करने की बात है, तो ग्रुप को मैंने बता दिया दो बजे से पाँच बजे तक ऑन रखें, जो बात करनी है करें क्लास के दौरान या उसके अलावा, कि बड़े प्रॉब्लम्स होते हैं। अभी आपने क्लोज चैप्टर पढ़ा नहीं है, अभी आपको इंपॉर्टेंट के मसले मसाइल शुरू हो रहे हैं बेटा, अभी रुक जाए। 2021 में बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये क्वेश्चन, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है ना। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में दो लेंसेज होते हैं, एक हमारा ऑब्जेक्टिव होता है, एक आई पीस होता है। ऑब्जेक्टिव वो होता है जो ऑब्जेक्ट के करीब होता है, आई पीस वो होता है जो आँख के करीब होता है, ठीक है। The objective is a convex lens of large focal length. वहाँ पे हम क्या देख रहे थे कि ऑब्जेक्टिव जो होता है स्मॉल फोकल।